तेरे आने से सज गई हमरी ये टूटी फूटी ना।
दोस्तों, अस्सी के दशक की खूबसूरत अभिनेत्रियों में zarina wahab का नाम न आए ऐसा संभव नहीं है।
अरे प्यार किया है करेंगे, साथ जिएंगे मरेंगे। चांद जैसे मुखड़े पे बिंदिया सितारा।
उनका जन्म सत्रह जुलाई साल उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में हुआ था। बॉलीवुड की कई फिल्मों में नजर आ चुकी जरीना को हिंदी और अंग्रेजी के अलावा उर्दू और तेलुगु भाषा पर अच्छी पकड़ हासिल है।
चांद जैसे मुखड़े पे बिंदिया सितारा, नहीं भूलेगा
दोस्तों, साल उन्नीस सौ छियासी में उन्होंने जाने माने एक्टर आदित्य पांचोली से शादी कर ली थी।
मेरी जान, ये सितारा वो सितारा।
उनके दो बच्चे सना और सूरज पांचोली हैं। सूरज भी पिता और मां की तरह ही पेशे से एक्टर हैं।
तू जो मेरे मन को घर बना ले, मन लगा।
प्यार हुआ इकरार हुआ है, प्यार से फिर क्यों डरता है।
करियर की शुरुआत से पहले जरीना बाकायदा एक्टिंग की ट्रेनिंग ले चुकी थी।
जब दीप जले आना, जब शाम सावन को आने दो, तुम गीतों में।
पुणे स्थित फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट से उन्होंने एक्टिंग का कोर्स किया था। प्रतिभा होने के बावजूद उन्हें फिल्मों में पहला मौका पाने के लिए काफी संघर्ष करना पड़ा।
मुझे प्यार तुमसे नहीं है, नहीं है मुझे प्यार।
दरअसल जिस समय zarina wahab बॉलीवुड में संघर्ष कर रही थी, उस समय अपने सांवले रंग की वजह से जरीना के हाथों से कई मौके निकलते जा रहे थे, जिसकी वजह से उनका संघर्ष दोगुना हो गया था। कड़े संघर्ष के बाद उनके हाथ ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्म गुड्डी लगी, लेकिन बाद में इस फिल्म में जया बच्चन को कास्ट कर लिया गया।
इची कहो क्या हाल है,
हाय हाय तुम भी न समझे कमाल है।
इसके बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी और फिल्मों में रोल पाने का अपना संघर्ष जारी रखा। जल्द ही उनकी मेहनत रंग लाई और एक दिन उन्हें पता चला कि अभिनेता देवानंद अपनी नई फिल्म इश्क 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 के लिए एक नए चेहरे की तलाश कर रहे हैं। इस मौके को zarina wahab हाथ से नहीं जाने देना चाहती थी। बस फिर क्या था, वह सीधे महबूब स्टूडियो पहुंच गई और ऑडिशन दिया। फिल्म में zarina wahab को जीनत अमान की बहन का रोल मिल गया। हालांकि उनकी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी, लेकिन zarina wahab के अभिनय को दर्शकों ने बहुत पसंद किया। दोस्तों, zarina को बॉलीवुड में असली पहचान फिल्म चितचोर से मिली। राजश्री प्रोडक्शन की इस फिल्म में zarina के काम की काफी सराहना हुई।
इतनी सुहानी ऐसी मीठी घड़ी आज तक नहीं। गोरी तेरा गांव बड़ा प्यारा, मैं तो गया मारा आके यहाँ।
इस फिल्म के अलावा वह घरौंदा, अनपढ़, सावन को आने दो, नैया, सितारा और तड़प जैसी कई शानदार फिल्मों में अपने अभिनय का लोहा मनवा चुकी हैं।
सनम हो खुदा हो सुनो मेरे क्या हो दर्द दिल की तुम कई सदियों से होता चला आया ये हमारा तुम।
नीर भरन का करके बहाना, मेरे लिए जरा बोझ उठा। चंद्रमा जो आधा आधा जवारे,
दो दीवाने शहर में, रात में या दोपहर में, आबदाना।
तुझे देख कर जग वाले पर यकीन नहीं क्यों कर।
थोड़ी सी जमीन थोड़ा आसमां, तेरे मुरली की धुन पर मैं ही नहीं यहाँ नाचे हर ब्रज।
तो दोस्तों, आपको बॉलीवुड की महान अभिनेत्री zarina wahab कैसी लगती हैं, हमें लाइक और कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी ही मसालेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। धन्यवाद।